Welcome to your YouTube channel Captain P Kumar. आज जो बात करूंगा, बहुत बच्चों की क्वेरी है ये और एक कंफ्यूजन भी रहता है और इसको ना अलग अलग तरीके से हमें समझना पड़ेगा। What is the percentage required to become a pilot? तो वैसे अगर मैं बात करूं लीगल रिक्वायरमेंट की, अगर मैं बात करूं तो किसी भी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट नहीं है। You just need to be a pass in 10+2 with physics and mathematics. लेकिन अब अगर हम गोल की बात करते हैं, अपने एयरलाइन गोल की बात करते हैं, जैसे जो अपनी india में जो अपनी गवर्निंग अथॉरिटी है वो dgca है। dgca आपको कंप्यूटर नंबर बिना किसी परसेंटेज के देता है, उसके लिए आपको किसी परसेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। You can become a pilot without any specific percentage scored in 10+2 और इन 10th, क्योंकि उन्हें 10th की परसेंट से तो बिल्कुल ही मतलब नहीं है। यहां पर जब pilot बनने की बात आती है तो हम जो बात करते हैं वो करते हैं 10+2 में हमारा क्या स्कोर था। अब बात आती है कि चलो भाई ठीक है, आपका कंप्यूटर नंबर आ गया, आपने फ्लाइंग भी कर ली और आप pilot भी बन गए। इसके बाद आप अप्लाई तो एयरलाइंस में ही करोगे। अगर आप कैडेट pilot प्रोग्राम करना चाहते हो तो उसमें ज्यादातर एयरलाइंस 55% की डिमांड करती हैं। अगर उसमें फिर एक और क्लॉज है कि अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो कम परसेंटेज में भी वो आपको एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये जब है जब आपने pilot का पूरा कोर्स कर लिया है, लेकिन हमें इन चीज़ों का पहले करने से पहले ये पता होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली अब अगर आप किसी चार्टर कंपनी को ज्वाइन करना चाहते हो, किसी फ्लाइंग स्कूल को ज्वाइन करना चाहते हो, तो आपको किसी परसेंटेज की रिक्वायर्ड नहीं है, कोई मतलब नहीं है, nobody will ask you about your percentage. लेकिन जब हम एयरलाइंस की बात करते हैं तो आप लोग भी अभी अभी की अभी you can pause this video और आप 3-4 टैब में अलग अलग एयरलाइंस के करियर ऑप्शंस को खोल के देख लो कि भाई वो फ्रेश pilot के लिए क्या क्राइटेरिया है। तो ज़्यादातर एयरलाइंस आपसे परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं करती हैं, डिमांड नहीं करती हैं। लेकिन कई वीडियोस में मैं बता चुका हूं, जैसे विस्तारा ने अभी 60% का क्लॉज रख रखा है कि आपका जो 12th का है परसेंटेज, जो फिजिक्स, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश में मिलाकर के आपका जो एग्रीगेट परसेंटेज होना चाहिए वो आपका 60% होना चाहिए। तो ये pilot बनने के लिए रिक्वायरमेंट नहीं है, ये आपकी एयरलाइन स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है।
तो कल को आप ये दिमाग में लेके चल रहे हो कि मुझे विस्तारा ज्वाइन करना है, तो फिर आप उस हिसाब से करिए। लेकिन PILOT बनने के लिए इस दुनिया में कहीं भी कोई भी 12th में परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं होती है। अब कहां कहां जाके आप परसेंटेज की वजह से अटकते हो वो मैंने आपको बता दिया। If you have scored just 33 and cleared mathematics, good to go. DGCA will never stop you to give you the computer number. और मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 33% पर मैथ्स पास किया था, उनके पास कंप्यूटर नंबर भी है और वो आज PILOT भी हैं। कुछ तो एयरलाइंस में फ्लाइंग भी कर रहे हैं, कुछ अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं, किसी के कुछ पेपर्स क्लियर हैं। लेकिन परसेंटेज का इम्पैक्ट आता है, क्योंकि अगर आपके पास परसेंट कम है तो आप विस्तारा की कोई वैकेंसी अगर इन फ्यूचर आएगी तो आप उसमें अप्लाई नहीं कर सकते। तो इन चीज़ों का हमें कोई भी चीज़ जो कितनी एक्सपेंसिव है, और ये तो आपकी ज़िंदगी का सवाल है, तो आपको पता होना चाहिए। कल को वहां जाके आपको ये ना लगे कि यार ये मुझे किसी ने नहीं बताया था। So I really want to make it clear, to become a pilot is not required any percentage. लेकिन ये जो एयरलाइंस की जो स्पेसिफिक आपकी जो रिक्वायरमेंट होती है उसमें तो देखो वो उनकी पॉलिसीज हैं, वो कभी भी चेंज कर सकते हैं। अब कल को वो हटा दे विस्तारा तो मैं कुछ नहीं कर सकता उसमें, मैं आज की बात कर रहा हूं। बेहतर है फिर भी आप एक बारी सारी एयरलाइंस की वेबसाइट पे जाकर के उनके करियर Option में चेक करो कि फ्रेश PILOT के लिए उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। I hope I have given your answer. Thank you so much. Captain P. Kumar. Bye for now.